लोटस आयरुवेदा इंडिया में आपका स्वागत है आज हम बहुत करेंगे अमेरिका में मिला शेक्षुली ट्रांस्मेटिब फंगल इंफेक्शन का पहला मामला मैं इसके लक्षन और कारण बता रहा हूं पूरा वीडियो अब ध्यान से दिखेगा क्यों वीडियो सभी के लिए फाइदेबंद है तो आई शुरू करते हैं दुनिया वर में ऐसे कई स्वास्ते समंदी मामले और बीमारियां निकल कर आती रहती हैं जो लोगों को सोचने में मजदू मजबूर कर देती हैं कि हाली में यूएस के अमेरिका में पहली बार सेक्शुली ट्रांस्मेटिट फंगल इंफेक्शन का मामला सामने आया है दर असल फंगल इंफेक्शन की एक रिपोर्ट प्रकासित हुई है जिसमें डॉक्टरों ने इस पर चिंता जाहिए नियुवार्क में पहली बार इस तरह के किसी मामले की पुष्ट की गई है तो आई जानते हैं इसके बारे में क्या था पूरा मामला वह आपको बताता हूं नियुवार्क के 30 बर्सी सेक्शुली ट्रांस्मेटिट फंगल इंफेक्शन के मामले की पुष्ट हुए मिडिया रिपोर्ट की माने तो संक्रमित सक्स कैलिफोनिया इं नियुवार्क लोटने पर उसकी सरीर में कई बदलाओं मैसुस किये गए इस रिपोर्ट के मताबिक उसका सरीर पर दाद की निसान की तरह ही कोई निसान था जो की काफी संक्रमित होता है बैक्तिके पैनिस और कूलों पर एक अलग परकार की चकपते बिक्षित होने लगे थे उसकी सरीर के कुछ अन्य हिस्सों में रासिस और जलन भी हो रही थे क्या यह फंगल इंफेक्शन है यह फंगल एक प्रकार का दुर्लव इंफेक्शन है जो आम तोर पर दाथ की तरह दिखाई देता है लेकिन बास्तम में यह दाथ से काफी अलग होता है इस स्ति को टिन्या इंफेक्शन के नाम चे बी जाना जाता है इस इंफेक्शन में गिर्शित होने के बाद मरיע के चेरे पैर और कंदों पर रिंग की तरह निशान बन सकता है यह इंफेक्शन खास्तोर पर साफसफाई नहीं रखने वाले लोग गरम तापबान में रहने वाले या फिर ज्यादा दवाएं लेने के कारण भी हो सकता है पालतू जनवरों के संपर्थ में आने से भी ऐसा हो सकता है एक्जमा की तरह दिख सकते हैं निशा सेक्शली टांस्मेटिट फंगल इंफेक्शन होने पर कई बार लोग से अन्न तुचा समंदी समझता हैं समझ कर नजार अंदाज कर देते हैं जिससे यह इंफेक्शन बढ़ जाता है और कई बार एक्जमा की तरह तो कुछ मामलों में दाद का आकार भी ले सकता है इसलिए शरीर में किसी भी तरह के बदलाव दिखने पर आप तुरंत डॉक्टर से सदा लें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें अबस्त बताएं धन्यवाद्व अपका बदाएं पीचर का लाई लाटा नजाएं था हमारा इसलिए शů वे भीड़कर वीड़करा बन्यवाद्वार के लगवादरे तो प्रिंसालियो घ्ट पढ